नमस्ते, मैं हूँ Sanjay Dixit और आप देख रहे हैं The Jaipur Dialogues. एक बात तो अब स्पष्ट हो गई है और वह बात यह है कि हमारे सर जी, हमारे घुंघरू सेठ जी, वे जेल से सरकार नहीं चला पाएंगे, क्योंकि नियमों और जेल मैनुअल के आधार पर यह स्पष्ट कर दिया गया है कि किसी भी प्रकार की मीटिंग, किसी भी प्रकार की कोई आपकी कॉन्फ्रेंस, वह जेल मैनुअल के नियमों के अनुसार ही हो सकती है और उसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसके अनुसार वो, उम, अ-, अधिकारियों के साथ मीटिंग कर सकें या कोई कैबिनेट मीटिंग कर सकें या मंत्रियों से मिल सकें या विजिटर्स से फ्रीली मिल सकें। सरकार चलाने के लिए वो संभव नहीं है। तो ये तो स्पष्ट हो गया कि सरकार जेल से नहीं चल सकती है। और जैसे ही यह स्पष्ट हुआ तो घुंघरू सेठ के कुनबे में भाई साहब आग लग गई है, आग लग गई है पूरी तरह से। और अब एक तरफ तो केजरीवाल के कुछ खास गुर्गे हैं जिनको लगता है कि केजरीवाल के नाम पर ही वो चुनाव जीते हैं, वो आगे भी केजरीवाल के नाम पर ही चुनाव जीतते रहेंगे, तो वो तो सुनीता भाभी को लेकर पूरी तरह से कमर कसे हुए हैं कि सुनीता भाभी ही चीफ मिनिस्टर बननी चाहिए। और आपने जो सुनीता भाभी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, वो भी एक प्रकार से पहले से उसका रिहर्सल किया हुआ था। और यह उनके जो अत्यंत निकट लोग जो हैं, उनका जो प्राइवेट स्टाफ है, उसको इंस्ट्रक्शंस थे और उसने इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस उस प्रकार से कराई। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो केवल इसलिए की गई कि जो आम आदमी पार्टी के जो साधारण कार्यकर्ता हैं उन तक संदेश चला जाए कि भाई घुंघरू सेठ उनके प्रिय अरविंद जी सर जी यही चाहते हैं, तो उस निर्देश के अनुसार कार्य इत्यादि करना तय किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ आतिशी और सौरभ जो भारद्वाज हैं, जो बचे हुए हैं, उनके जो मुख्य सिपह सालार जो बाहर हैं, वो तो इस मूड में नहीं है। वो तो कहते हैं कि भैया हम में से ही एक में किसी को मिलेगा, और अगर किसी लेडी को ही मिलना है तो भाई भाभी जी क्यों, भाभी जी तो एमएलए भी नहीं है। और जो बताया जा रहा है, अभी इसको मुझे वेरीफाई करना है, लेकिन जैसा बताया जा रहा है कि जो ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स हैं government of NCT of Delhi के, उन ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में एमएलए होना आवश्यक है।
वैसे जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है, वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में ये लिखा हुआ है कि आप छः महीने तक बिना चुनाव के आप मुख्यमंत्री या कोई भी मंत्री इत्यादि आप बन सकते हैं, लेकिन छः महीने के अंतर अंतर आप अंतर अंदर अंदर आपका चुना जाना आवश्यक है। अब ये लोग इसका लीगल तोड़ निकालने में लगे हुए हैं और इनका ये कहना है कि भाई जो आरपीए में लिखा हुआ है वह ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स के ऊपर आएगा। ये एक उनके पास एक तोड़ है, लेकिन ये भी आप जानते हैं क्वेश्चनेबल है, लेकिन वो इस रास्ते को जाने पर तैयार है और सुनीता भाभी को एक बार शपथ दिलवाने के लिए तैयार है। ये अलग बात है कि भाई एलजी साहब शपथ दिलवाएं सुनीता भाभी को या ना दिलवाएं, यहाँ पे मामला अटका हुआ है और कॉन्फिडेंस जो है वो इन सब का हिला हुआ है बुरी तरह से, तो अभी ये पता नहीं है। और दूसरी तरफ आतिशी और सौरभ जो है दांव लगाए हुए हैं और सौरभ और आतिशी में बीच का समझौता हो गया। और समझौता ये हो गया कि भाई यहाँ केवल एक ही बात चलेगी कि भाई महिला को प्राथमिकता देनी है या पुरुष को प्राथमिकता देनी है। महिला को प्राथमिकता देनी है तो आतिशी चीफ मिनिस्टर बनेगी, पुरुष को प्राथमिकता देनी है तो सौरभ मुख्यमंत्री बनेगा। और गहलोत जी जो है उनको कोई पूछ नहीं रहा। बात यहाँ तक भी होती तो बात बन जाती। बात ऐसी है कि यदि इसमें समय लगा तो तीसरी धुरी आपको पता है, दूसरी धुरी बल्कि यहाँ तो दो धुरियाँ हैं, एक मुख्यमंत्री की धुरी है, एक एलजी की धुरी है। तो एलजी जो है वो तैयार है कि भाई वो रिकमेंड कर दें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, रिकमेंड कर दें प्रेसिडेंट को कि इस विधानसभा को निलंबित कर दिया जाए। वो इसको भंग नहीं कराएंगे, भंग कराते तो पहले कराते जिससे कि लोकसभा के साथ चुनाव हो जाते, इसलिए उसको भंग नहीं कराना है कि भाई इसको निलंबित कर दिया जाए। निलंबित करना सेफ भी है क्योंकि उसमें सुप्रीम कोर्ट भी यदि बीच में कूद के आएगा तो यही कहेगा कि भाई आप संभावनाएं तलाश कीजिए नई सरकार बनाने की, तो उसको निलंबित कर दिया जाए और आम आदमी पार्टी से कहा जाए कि भाई आप अपना नेता चुनो और आप अपना नेता चुन के और बताओ तो हम उसको शपथ दिलवाएं और उसके साथ में जैसा कि वो रेकमेंड करे उस प्रकार से मंत्रियों को शपथ दिलवाए। तो ये इस समय मामला चल रहा है घुंघरू सेठ के कबीले में। है ना मजेदार बात? बोल सियावर रामचंद्र की जय। दूसरी तरफ भगवंत मान जी जो हैं, भगवंत मान जी अत्यंत प्रसन्न हैं। सबसे पहले तो क्या है कि उनकी जो एक ड्यूटी लगी हुई थी बेबी सिटिंग करने की, हाँ बेबी सिटिंग ही थी वो, कि वो ले ले लेके अपने प्लेन में और घुंघरू को घूमते थे चारों तरफ। अब भाई घुंघरू सेठ को कहीं भी जाना है यार, गोवा जाना है तो उसमें पंजाब के सीएम को काहे को ले जाते हो, क्योंकि पंजाब के सीएम के पास ही स्टेट प्लेन है। और घुंघरू सेठ जो है वो इतने बड़े हैं कि वो जो ऑर्डिनरी फ़्लाइट है या जो रेगुलर फ़्लाइट है उसमें नहीं जा सकते। अब वो वाली बात थोड़ी रही कि जब एक समय कहते थे कि साहब कि मैं तो अपने, मैं तो सरकारी गाड़ी भी नहीं लूँगा, मैं तो लाल बत्ती भी नहीं लूँगा, मैं तो बंगला भी नहीं लूँगा, मैं तो बच्चों की कसम खाता हूँ, मैं कांग्रेस के साथ समझौता भी नहीं करूँगा, इत्यादि इत्यादि, जो भी बात कही उन्होंने उसको अगले दिन ही झूठ बोल के और उसको एक्सेप्ट करने में उनको कभी समस्या नहीं रही। तो इसलिए आपने पहले भी देखा होगा कि बीच में एक बार चार्टर प्लान प्लेन से चल रहे थे वो, तो उनका कितना मजाक उड़ा था, लेकिन उससे उनको कोई शर्म नहीं आती। वो तो अब स्टेट प्लेन से ही आते जाते थे और ये उनकी तीमारदारी में साथ में जाते थे, स्टेट प्लेन नाम लिखा जाता था चीफ मिनिस्टर का। ये कार्यक्रम हो रहा था। अब भाई घुंघरू सेठ जो को के जेल जाने से शांति हो गई हमारे भगवंत मान की। और भगवंत मान जो है वो अत्यंत प्रसन्न है कि भैया ये बेबी सिटिंग जो है हमारी ये छूटी, ये बला छूटी हमारी, ये कम से कम हम थोड़ा बहुत जो है इधर ध्यान दे सकेंगे। लेकिन पंजाब में भी समस्या खड़ी हो गई है। पंजाब में भगवंत मान का एक विरोधी गुट है, आपको पता है कि भाई नब्बे सीटें जीती हुई सीट पार्टी जो है उसमें कोई एक ग्रुप तो होगा नहीं। ये बात अलग है कि नब्बे सीटों के बाद में उसका स्प्लिट होना जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाता है, टू थर्ड चाहिए स्प्लिट होने के लिए। लेकिन विरोधी गुट वहाँ भी तैयार है, वो कह रहे हैं भगवंत मान को हटाओ, देखो भगवंत मान की नाक के नीचे शराब का कारोबार हो रहा है। आज स्टेटमेंट दे दिया सुखबीर सिंह बादल ने कि भाई जिन चार्जेस पर, सुनिए इसको ध्यान से, जिन चार्जेस पर केजरीवाल की अरेस्ट हुई है उससे गंभीर चार्जेस तो हमारे भगवंत मान के विरुद्ध है, तो पंजाब सरकार के विरुद्ध कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? ईडी हमसे संपर्क करे, हम बताएँगे ईडी को, सबूत के साथ सारा देंगे, इनके खिलाफ भी कार्रवाई शुरू करो। आज संगरूर में, बल्कि कल बड़ा एक शराब दुकांतिका हो गई वहां पे, इक्कीस लोग आज तक मारे जा चुके हैं, जो पिछला पिछला समाचार आया था तब तक इक्कीस लोग जहरीली शराब पी के मर गए। अब दिल्ली में तो क्या है कि यदि आप कच्ची बनाओगे भी तो वो कच्ची जो है वो हरियाणा से बन के आएगी या यूपी से बन के आएगी। दिल्ली में कोई ऐसी निरापद, ऐसी सेफ जगह नहीं है जहाँ कच्ची बन सके, इसलिए कच्ची वाला जो मामला जो है वहाँ नहीं होता। पंजाब में जम के होता है। अब वो संरक्षण में होता है या अलग से होता है ये किसी को नहीं पता, लेकिन मामला जो है वो भगवंत मान का भी थोड़ा बहुत डावाडोल हो रहा है। एमएलए जो हैं वो देख रहे हैं कि भैया घुंघरू सेठ गए, भगवंत मान को वही टिकाए हुए थे, भगवंत मान को हटाने के लिए भी वहाँ अंदर ही अंदर सुगबुगाहट शुरू हो गई है। भगवंत मान के लिए हमने सलाह दी थी कि भाई भगवंत मान तेरे को अगर बचना है तो अलग कर ले अपनी पार्टी, वो अलग अभी तक उन्होंने की नहीं। गुजरात में भी सोच सुन रहे हैं कि भाई वो भी अपनी पार्टी अलग करना चाहते हैं। तो ये पार्टी जो है आम आदमी पार्टी, इसको आप देखेंगे एक महीने में खंड खंड होते हुए। ये इस समय राष्ट्रीय पार्टी है ना, आपको पता है ये राष्ट्रीय पार्टी है। यह राष्ट्रीय पार्टी जो है ये तीन या चार स्टेट पार्टीज में बंटने वाली है। ये लिपि जो है ये लिख दी गई है भविष्य के कपाल पर, बिल्कुल। और घुंगरू सेठ गए लंबे, उनके हैंडसम सिसोदिया जो है उनके साथ में है, उनके जो नंबर थ्री थे सत्येंद्र जैन वो भी साथ में है, और उनके जो गुंडा फौज के जो उनके कर्णधार थे संजय सिंह वो भी साथ में है। तो number one two three four चारों तो जेल में है। तो मजे तो अभी आतिशी और सौरभ भारद्वाज को लेने हैं, कम से कम जब तक अगला चुनाव नहीं होता इन दो में से कोई एक चीफ मिनिस्टर बन के राज कर सकता है और आम आदमी पार्टी का खंड खंड हो सकता है, यह बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।